Dehradun में niti aayog की टीम के साथ में cm dhami meeting में आ, शामिल हुए और साथ ही niti aayog के उपाध्यक्ष सुमन बेरी की बैठक में भी शामिल हुए। इस दौरान दोनों के बीच में उत्तराखंड के विकास के अलग अलग मुद्दों पर चर्चा की गई। मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि niti aayog उत्तराखंड के विकास में बड़ा सहयोग कर सकता है। वहीं उपाध्यक्ष सुमन बेरी ने हर संभव सहयोग का भरोसा दिया। इस दौरान niti aayog के उपाध्यक्ष ने अफसरों को कुछ सुझाव दिए। उपाध्यक्ष सुमन बेरी ने राज्य की ब्रांडिंग के लिए विशेष प्रयास करने का सुझाव दिया है। इसके साथ ही दो हज़ार तीस तक महिला सशक्तिकरण और बायोडाइवर्सिटी को भी बचाने के लिए काम करने का सुझाव दिया गया।
और मैंने हमेशा से ये कहा है कि हिमालयन राज्यों की चुनौतियों के अनुसार उनको प्राथमिकता के आधार पर सहायता मिलनी चाहिए। और इसके साथ ही जो राज्य के अंदर हमारी जितनी संख्या है निवासियों की, उसके कम से कम दस गुना से ज़्यादा लोग जो है पूरे देश भर के आते हैं, तो उसके आधार पर भी हमारा आकलन किया जाना चाहिए, हमको सहायता मिलनी चाहिए। और जो हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट का सिस्टम है वो और अच्छा होना चाहिए। भारत सरकार को, niti aayog को हमारी उसमें मदद करनी चाहिए। बहुत सारे कामों में niti aayog हमारी मदद कर रहा है, मैं उसके लिए niti aayog का धन्यवाद भी।
niti aayog के का गवर्नेंस है कि गवर्निंग काउंसिल पे सब सीएम प्रेजेंट हैं और आ, आ, मेरी ड्यूटी है कि हर सीएम को एक दफ़ा मैं उनको अपने राज्य में मिलूं, तो ये पहला ऑफिशियल विजिट है।
राजनीति भी कैसे कैसे रंग दिखाती है। एक दूसरे के खिलाफ राजनीति करने वाली दोनों राष्ट्रीय पार्टियां बीजेपी और कांग्रेस एक मुद्दे पर पूरी तरह से एक हैं। मुद्दा अवैध बस्तियों का है और चुनाव नजदीक है। रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
यह है राजधानी देहरादून में विधानसभा से सटी अवैध बस्ती। वैसे तो विधानसभा के आसपास की हर बिल्डिंग को संवेदनशील माना जाता है, लेकिन इस बस्ती से मान्यों को कोई खतरा नहीं है, जिसकी वजह है यहां रहने वाले हजारों प्यारे वोटर। पूरे उत्तराखंड में ऐसी पांच सौ तिरासी अवैध बस्तियां हैं जहां दूसरे राज्यों के प्रवासी आकर रहते हैं, जिनमें ज्यादातर आज की तारीख में उत्तराखंड के वोटर बन चुके हैं। लिहाजा इन बस्तियों में रहने वाला हर वोटर बीजेपी और कांग्रेस की आंख का तारा है। ताजा मामला यह है कि इन अवैध बस्तियों को बचाने के लिए बीजेपी सरकार दो हज़ार अठारह में एक अध्यादेश लाई, जिसे तीन साल के लिए दो बार आगे बढ़ाया गया और इसकी मियाद सोमवार को खत्म हो रही है। सूत्रों की माने तो बीजेपी पुराने अध्यादेश को आगे बढ़ा सकती है। वहीं विपक्षी कांग्रेस का कहना है कि अवैध बस्तियों के असली रॉबिनहुड तो हम ही हैं।
विचार विमर्श कर रहे हैं और ये तो बात तय है कि जितने भी हमारे वो लोग हैं उनके लिए हम कोई ना कोई रास्ता तो निकालेंगे। वो तो आप जानते हैं कि दो बार हमने अध्यादेश का जो कार्यकाल तीन तीन वर्ष का था हमने ही बढ़ाया और अभी भी हम ही लोग उनके लिए कोई राहत कैसे उनको दी जा सके उस पर विचार कर रहे हैं।
वर्तमान सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने मलिन बस्तियों के निवासियों के हितों में कुठाराघात करने का काम किया है। सरकार के आदेश के बाद भी और दो हज़ार सोलह में जो कांग्रेस की सरकार ने मलिन बस्ती रेगुलेशन एक्ट बनाया था, सरकार ने उसको आ, उसको गड्ढे में डाल दिया है, उसमें कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। आज मलिन बस्ती के लोग अपने अधिकारों के लिए तड़प रहे हैं।
दरअसल दो हज़ार अठारह में हाई कोर्ट ने अवैध बस्तियों को हटाने के आदेश दिए थे, लेकिन तब त्रिवेंद्र सिंह रावत सरकार इनको बचाने के लिए अध्यादेश लाई। यहां इसके पीछे की वजह समझना भी जरूरी है। वजह यह है कि पूरे प्रदेश की पांच सौ तिरासी अवैध बस्तियों में अंदाजन बारह से पंद्रह लाख वोटर रहते हैं और ये वोटर आने वाले निकाय चुनाव में किसी का भी खेल बना या बिगाड़ सकते हैं। दीपांकर भट्ट, न्यूज़ एटीन, देहरादून।
हरिद्वार में अवैध मजार पर प्रशासन का एक्शन हुआ है। यहां पर बहादराबाद में अवैध तरीके से बनाई गई मजार को बुलडोजर से ध्वस्त किया गया और देखते ही देखते आलीशान बिल्डिंग मलबे में तब्दील हो गए। धार्मिक स्ट्रक्चर के नाम पर सरकारी जमीन पर कब्जा किया गया था। सिंचाई विभाग की ये जमीन किसानों को लीज पर दी गई थी। एस डी एम अजयवीर सिंह ने बताया कि संबंधित लोगों को स्ट्रक्चर हटाने के लिए नोटिस दिए गए थे, लेकिन अवैध निर्माण को नहीं हटाए जाने पर प्रशासन ने ध्वस्तीकरण की कार्रवाई की।
देखिए, जो भूमि है पुनर्वास विभाग सिंचाई विभाग की भूमि है, जिसमें इनको ये बहुत पहले यहाँ पट्टे दिए गए थे खेती करने के लिए, लेकिन खेती ना करके इनके द्वारा यहाँ पर अवैध अतिक्रमण किया गया, जिसको धार्मिक संरचना के रूप में बनाया गया था। इस तरह की स्थिति नहीं आ पाई क्योंकि हमने इनको पर्याप्त समय दिया था, इनको समझाया भी था कि आपके द्वारा पट्टे की शर्तों का उल्लंघन किया जा रहा है, तो उनको बात समझ में आई। उन्होंने पूर्व में लिखित में भी दिया था कि ये स्वयं हटा लेंगे, लेकिन इनके द्वारा स्वयं हटाया नहीं गया।
हरिद्वार में कनखल के एक आश्रम की करोड़ों की संपत्ति हथियाने के लिए आश्रम के बुजुर्ग महंत की हत्या कर दी गई। वहीं पुलिस ने हत्याकांड को अंजाम देने वाले चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया, जिनके कब्जे से फर्जी वसीयत और साथ ही फर्जी हस्ताक्षर वाले लाखों के चेक भी बरामद किए गए। आरोपी अशोक, ललित और संजीव ने मिलकर बुजुर्ग संत को पहले नशे का इंजेक्शन दिया और फिर गला दबाकर हत्या कर दी। फिर मृतक के शव को बोरे में भरकर गंगा में फेंक दिया था। इसके बाद आरोपियों ने बुजुर्ग संत के अयोध्या जाने की कहानी रची और उनकी जगह पर योगी रामगोपाल नाम के एक फर्जी बाबा को आश्रम में बैठा दिया। इस हत्याकांड में अभी दो आरोपी फरार चल रहे हैं, जिनकी गिरफ्तारी की कोशिश की जा रही है।
इस पूरे घटनाक्रम का मास्टरमाइंड अशोक, जिसके द्वारा जो गोपाल दास जी हैं उनको यहाँ से ले जाके उनकी हत्या करना और उनकी जगह पे एक फर्जी बाबा को बैठाना, ये उनके द्वारा स्वीकार किया गया। इस पूरे प्रकरण में पुलिस के द्वारा अब तक चार अभियुक्तों को अरेस्ट किया गया है।
रुद्रप्रयाग में केदारनाथ धाम के बेस कैंप में सत्ताधारी बीजेपी से जुड़ी एक महिला के साथ रेप की कोशिश का सनसनीखेज मामला पुलिस ने दर्ज किया है। महिला लोकल है और केदारनाथ धाम के बेस कैंप में बिजनेस करती है। जानकारी के मुताबिक महिला रुद्रप्रयाग बीजेपी के एक फ्रंटल की पदाधिकारी भी है। पुलिस कंप्लेंट के अनुसार तेरह अक्टूबर की रात को राकेश शुक्ला नाम के व्यक्ति ने महिला के टेंट में जबरन घुसकर बलात्कार की कोशिश की, लेकिन शोर शराबा करने पर वो चला गया। महिला का महिला का आरोप है कि केदारनाथ पुलिस चौकी ने उसकी कंप्लेन को नजरअंदाज कर दिया और जब पुलिस के बड़े अधिकारियों को पत्र लिखा गया तब जाकर शुक्रवार शाम को मुकदमा दर्ज किया गया।
तो हमारे पास जो तहरीर दी है, जिस महिला द्वारा तहरीर दी गई है, उसके आधार पर हमने सोनप्रयाग कोतवाली में इसमें अभियोग पंजीकृत हो गया है और इसमें भारतीय न्याय संहिता तीन सौ तैंतीस और धारा तीन सौ तैंतीस और चौहत्तर में इसमें मुकदमा पंजीकृत किया गया है। अब जो भी इसमें तथ्य होंगे उसके आधार पर इसमें विधिक कार्रवाई की जाएगी।
पौड़ी गढ़वाल लोकसभा में विकास की नई बयार बहने वाली है। यहां पर तीन नए मिनी स्टेडियम खुलेंगे और साथ ही कॉलेजों में जिम्नेशियम की भी तैयारी की जाएगी। गढ़वाल सांसद अनिल बलूनी ने आज दिल्ली में केंद्रीय खेल एवं युवा मामलों के मंत्री मनसुख मांडविया से मुलाकात की और मुलाकात के बाद में अनिल बलूनी ने कहा कि उन्होंने गढ़वाल लोकसभा में मिनी स्टेडियम के निर्माण का प्रस्ताव रखा है और केंद्रीय मंत्री ने तीन मिनी स्टेडियम बनाने की मंजूरी दे दी है, जिस पर जल्द ही काम भी शुरू हो जाएगा। साथ ही गढ़वाल लोकसभा क्षेत्र के कॉलेजों में जिम्नेशियम भी खोले जाएंगे, क्योंकि उत्तराखंड के युवाओं को खेलों से ज्यादा लगाव है। अनिल बलूनी पहले भी न सिर्फ गढ़वाल बल्कि पूरे उत्तराखंड के विकास कार्यों को लेकर सक्रिय रहे हैं और गढ़वाल सांसद बनने के बाद में ये बड़ा कदम माना जा रहा है।
मैं खेल मंत्री आदरणीय मनसुख भाई मांडविया जी से मिला था और उनसे हमने आग्रह किया कि हमारे यहाँ गढ़वाल लोकसभा में खेलों के प्रति लोगों की बहुत रुचि भी है और हमारे युवा खेलों में जाने के लिए और खेल में देश का नाम और राज्य का नाम रोशन करने की प्रतिभा इनके अंदर है। तो हमने उनसे आग्रह किया था कि आप हमको कुछ खेल स्टेडियम दे दीजिए। तो कल उन्होंने सहमति दी है कि तीन हमारे यहाँ जो स्टेडियम है वह देने वाले हैं खेलो भारत योजना के तहत। लगभग दस से ग्यारह बारह करोड़ की एक स्टेडियम पे लागत आएगी। साथ ही मैंने उनसे यह भी आग्रह किया कि हमारे यहाँ बहुत सारे जो डिग्री कॉलेज और पीजी कॉलेज है वहाँ के जो छात्र हैं उनके लिए भी कुछ खेलों के लिए मदद कर सके, किया जा सके। तो उन्होंने मेरे को कहा है, आश्वासन भी दिया है कि कुछ कॉलेजेस में जिम्नेजियम भारत सरकार के द्वारा वह लगवाने के लिए उन्होंने सहमति दी है।
हल्द्वानी की बेटी के साथ एक ऐसी घटना सामने आई है जो हैरान करने वाली है, क्योंकि यहाँ की एक बेटी के साथ में दिल्ली और मुंबई जैसे शहरों में गैंग रेप की घटना हुई। आखिर कैसे हुई ये पूरी घटना और क्या है ये पूरा मामला, एक रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं।
देवभूमि उत्तराखंड की बेटी के साथ पहले देश की राजधानी दिल्ली और फिर मुंबई में ऐसी घटना घटित हुई जो आपको भी हैरान कर देगी। घटना की शुरुआत होती है तकरीबन एक हफ्ते पहले, जब हल्द्वानी के नामी स्कूल में पढ़ने वाली नाबालिग लड़की अपने दोस्त से मिलने ट्रेन में बैठकर हल्द्वानी से दिल्ली जा रही थी। इसी दौरान उसकी मुलाकात ट्रेन में सवार तीन लड़कों से होती है और यही मुलाकात लड़की पर भारी पड़ जाती है। दिल्ली में मदद करने के बहाने तीनों लड़के लड़की के साथ दो दिन तक सामूहिक बलात्कार करते हैं और लड़की को अपने दिल्ली वाले दो दोस्तों के हवाले कर खुद दिल्ली से मुंबई रवाना हो जाते हैं।
जो इन्वेस्टिगेशन में तथ्य है उसके हिसाब से पहले लड़की यहाँ से दिल्ली जाने का और दिल्ली से मुंबई जाने का और मुंबई से वापस दिल्ली आने का प्रकरण जो है वो संज्ञान में आया। इसी दौरान इस लड़की को कुछ लड़के मिलते हैं और जो अलग अलग समय इस लड़की के साथ में सेक्सुअल रिलेशन बनाते हैं। चूँकि लड़की माइनर थी और जो है उन लोगों ने उसके साथ में सेक्सुअल रिलेशन बनाया, तो इस घटना की गंभीरता को देखते हुए इसमें एफ I R register की पॉक्सो में और जो पांचों लड़के जो इस घटना में सम्मिलित थे उनको गिरफ्तार कर लिया है पुलिस ने।
इस बीच लड़की अपने एक मुंबई वाले दोस्त से मिलने मुंबई चली जाती है, लेकिन यहां भी उसका दरिंदों से सामना हुआ। इस बीच लड़की के परेशान माता पिता लड़की की गुमशुदगी को लेकर पुलिस के पास पहुंचे। पुलिस लड़की को बरामद करके ले आई, जिसके बाद पूरे मामले का खुलासा हुआ है। पुलिस अब तक दिल्ली मुंबई के पांच लड़कों पर पॉक्सो एक्ट का मुकदमा दर्ज कर सलाखों के पीछे डाल चुकी है। हल्द्वानी से News18 के लिए शैलेंद्र नेगी की रिपोर्ट।